ओम शांति। आज दिनांक 10 august 2022, प्रातः मुरली बाप दादा मधुबन। बाबा बोले, मीठे बच्चे, घड़ी घड़ी देही अभिमानी बनने की प्रैक्टिस करो। मैं आत्मा हूं, एक शरीर छोड़ दूसरा लेती हूं, अब मुझे घर जाना है। बाबा बोले, मीठे बच्चे, घड़ी घड़ी देही अभिमानी बनने की प्रैक्टिस करो। मैं आत्मा हूं, एक शरीर छोड़ दूसरा लेती हूं, अब मुझे घर जाना है। तो बाबा आकर हम बच्चों को ब्रह्मा तन द्वारा एडॉप्ट करते। बाबा कहते, तुम पुकारते थे पतित पावन आओ, हम पतितों को पावन बनाओ, इस दुख की दुनिया से मुक्त कर अपने साथ अपने घर ले चलो। तो अब बाबा आया और हमें याद कराते कि अब तुम कहते थे कि घर जाना है, अब मैं आया हूं तुम बच्चों को घर ले जाने के लिए, पर घर जाने के लिए तुम्हें वैसा ही बनना पड़ेगा जैसे तुम आए थे। तो अशरीरी आए थे, तो बार बार खुद को इस देह से अलग आत्मा अनुभव करो, बार बार मनन करो, चिंतन करो कि मैं आत्मा हूं, एक शरीर छोड़ दूसरा लेता हूं, एक शरीर का नाम पड़ता है, उस शरीर के पद का भी नाम होता है, पर जब एक शरीर छोड़ दूसरा ले लेती हूं तो नाम रूप भी बदल जाता है और पद भी बदल जाता है। तो आत्मा अविनाशी है, खुद को आत्मा अनुभव करना, पिता परमात्मा को याद करना, अपने घर को याद करना, तभी बाबा कहते घर जा सकोगे। प्रश्न किया बाबा ने, सबसे मुख्य त्योहार कौन सा है और क्यों है? सबसे मुख्य त्योहार कौन सा है और क्यों? उत्तर में बाबा कहते, सबसे मुख्य त्योहार है रक्षाबंधन, क्योंकि बाप जब पवित्रता की राखी बांधते हैं तो भारत स्वर्ग बन जाता है। रक्षाबंधन पर तुम बच्चे सबको समझा सकते हो कि यह त्योहार मनाना कब से शुरू हुआ और क्यों। सतयुग में इस बंधन की दरकार ही नहीं, लेकिन वह कह देते हैं यह रक्षाबंधन तो परंपरा से चला आया है।
बाबा कहते, रक्षाबंधन सतयुग में नहीं मनाया जाता था क्योंकि वहां इसकी दरकार नहीं थी, वहां सब पवित्र रहते थे। रक्षाबंधन पवित्रता का बंधन है, पवित्रता की प्रतिज्ञा का त्योहार है, इसीलिए रक्षाबंधन मनाया जाता है। गीत सुनाया बाबा ने, जय जय अम्बे माँ, जय जगदम्बे माँ, ओम शांति। यह भी भक्ति मार्ग का गीत है। भक्ति मार्ग में अनेक प्रकार का गायन होता है। गायन निराकार, आकार और साकार तीनों का होता है। अब बाप बच्चों को समझाते हैं, बच्चे तो समझ गए कि हम आत्मा हैं, हमको समझाने वाला है परमपिता परमात्मा। सर्व मनुष्य मात्र को सदगति देने वाला एक ही है। फिर उसके साथ जो सर्विस करने वाले हैं उन्हों की भी महिमा गाते हैं। बाप तो कहते हैं मामेकम याद करो। आत्मा समझती है अभी परम पिता परमात्मा हमको सम्मुख नॉलेज देते हैं। उस बाप की ही अव्यभिचारी याद रहनी चाहिए और कोई नाम रूप की याद नहीं आनी चाहिए। आत्मा तो सब है, बाकी शरीर मिलने से शरीर के नाम बदल जाते हैं। आत्मा पर कोई नाम नहीं, शरीर पर ही नाम पड़ता है। बाप कहते हैं मैं भी आत्मा हूं, परंतु परम आत्मा यानी परमात्मा हूं। मेरा नाम तो है ना, मैं हूं आत्मा। मैं शरीर कभी धारण नहीं करता हूं, इसलिए मेरा नाम रखा गया है शिव, और सभी के शरीर के नाम पड़ते हैं। बाबा कहते मैं कभी शरीर धारण नहीं करता हूं, इसलिए मेरा नाम रखा गया है शिव, और सभी के शरीर के नाम पड़ते हैं। मेरा तो शरीर नहीं है, नाम तो चाहिए ना, नहीं तो मैं भी आत्मा तो फिर परमात्मा कौन? मैं हूं परम आत्मा, मेरा नाम है शिव। जो भी पूजा करते हैं लिंग की करते हैं, लिंग पत्थर को ही परमात्मा कहते रहते हैं। फिर जैसी भाषा वैसा नाम, परंतु चीज एक ही है। जैसे तुम्हारी आत्मा वैसी मेरी आत्मा है। तुम भी बिंदी, मैं भी बिंदी हूं। मुझ बिंदी का नाम है शिव। पहचान के लिए नाम तो चाहिए ना।
इस समय ब्रह्मा सरस्वती जो बड़े ते बड़े हैं, उनको भी सदगति मिल रही है। सदगति तो सभी आत्माओं को मिलनी है। सभी आत्माएँ परमधाम में रहती हैं, फिर भी परमात्मा को तो अलग रखेंगे ना। सबको अपना अपना पार्ट मिला हुआ है। सारी रुद्रमाला का बीज रूप बाप है ना, सभी उनको याद करते हैं, ओ गॉड फादर। सभी जगह फादर को याद करते हैं, मदर को नहीं। यहाँ भारत में ही आकर पतितों को पावन बनाते हैं। मदर भी एडॉप्टेड है। सरस्वती को भी परम पिता परमात्मा ने ब्रह्मा द्वारा एडॉप्ट किया और फिर इसमें प्रवेश किया। यह एडॉप्शन और भी प्रकार की है। थ्रू तो कोई चाहिए ना। कहते हैं इन द्वारा मैं नॉलेज सुनाता हूं, इन द्वारा बच्चे एडॉप्ट करता हूं, तो यह माता भी सिद्ध होती है। प्रवृत्ति मार्ग है ना, परंतु है तो मेल, इसलिए मुख्य सरस्वती को माता पथ पर रखा जाता है। यह बड़े गुह्य राज समझने के हैं। प्रजापिता है ना, प्रजा को रचने वाला, इन द्वारा वह रचते हैं। ऐसे नहीं कि सरस्वती द्वारा कोई एडॉप्ट करते हैं, नहीं। बाबा कहते इन द्वारा रचते हैं, ऐसे नहीं कि सरस्वती द्वारा कोई एडॉप्ट करते हैं, नहीं। यह तो बड़ी समझ की बात है। पहले पहले बाप का परिचय देना है। गाते भी हैं पतित पावन आओ। यह किसने कहा? आत्मा ने, क्योंकि आत्मा और शरीर दोनों ही पतित हैं। पहले तो अपने को आत्मा समझना है। आत्मा ही कहती है मैं शरीर लेता हूं, छोड़ता हूं। एक एक बात निश्चय में बिठानी होती है, क्योंकि नई बात है ना। और जो सुनाते हैं वह है मनुष्य, भगवान तो नहीं। जब कोई आते हैं तो पहले पहले यह समझाओ कि आत्मा और शरीर दो चीज हैं। आत्मा अविनाशी है। पहले अपने को आत्मा समझो। मैं मजिस्ट्रेट हूं, यह किसने कहा? आत्मा इन आर्गन्स द्वारा कहती है। आत्मा जानती है मेरे शरीर का नाम भी है और पद भी है मजिस्ट्रेट का। यह शरीर छोड़ने से मजिस्ट्रेट पद और शरीर का नाम रूप सब बदल जाएगा।
पद भी दूसरा हो जाएगा। तो पहले पहले आत्म अभिमानी बनना है। मनुष्यों को तो आत्मा का ज्ञान भी नहीं है। पहले आत्मा का ज्ञान देकर फिर समझाओ, आत्मा का बाप तो परमात्मा है। आत्मा दुखी होती है तो पुकारती है, ओ गॉड फादर, वही पतित पावन है। आत्माएँ सभी पतित हो गई हैं, तो जरूर परमपिता परमात्मा को आना पड़े पतित दुनिया और पतित शरीर में। बाप खुद कहते हैं, मुझ दूर देश के रहने वाले को बुलाते हैं, क्योंकि तुम पतित हो, मैं एवर पावन हूं। भारत पावन था, अभी पतित है। पतित पावन बाप आकर आत्माओं से बात करते हैं, ब्रह्मा तन में आकर समझाते हैं, इसलिए इनका नाम है प्रजापिता ब्रह्मा। ब्रह्मा द्वारा प्रजा रचते हैं। कौन? बाबा कहते प्रजापिता द्वारा प्रजा रचते हैं। कौन? कौन सी? जरूर नई प्रजा रचेंगे। आत्मा जो अपवित्र है उनको पवित्र बनाते हैं। आत्मा पुकारती है, हमको दुख से छुड़ाओ, लिबरेट करो। सबको लिबरेट करते हैं। माया ने सबको दुखी किया है। सीताओं ने पुकारा है ना, एक तो सीता नहीं है, सब रावण की जेल में विकारी भ्रष्टाचारी बन गए हैं। है ही रावण राज्य, राम तो है ही निराकार। राम राम कहते हैं ना, एक को ही जपते हैं। गॉड फादर शिव निराकार तो उनको आर्गन्स चाहिए ना, तो shiv baba इन द्वारा बैठ समझाते हैं। तुम आत्मा भी पतित हो तो शरीर भी पतित है। अभी तुम श्याम हो फिर सुंदर बनते हो। बाबा ज्ञान का सागर ज्ञान की वर्षा करते हैं, जिससे तुम गोरे बन जाते हो। भारतवासी गोरे थे, फिर काम चिता पर चढ़ सांवरे वैश्य शूद्रवंशी बन पड़े हैं। चढ़ती कला बाप कहते हैं, फिर रावण आता है तो सबकी उतरती कला हो जाती है। भारत में पहले देवताओं का राज्य था, अभी नहीं है। परमात्मा इस शरीर द्वारा तुम बच्चों को समझाते हैं। जो वर्षा लेने वाले हैं उनको खुशी का पारा चढ़ता रहेगा। श्रीमत पर तो जरूर चलना होगा। आप पावन बनाने आए हो, मैं भी जरूर पावन बनूँगा, तभी पावन दुनिया का मालिक बनूँगा। यह प्रतिज्ञा करनी होती है। यही राखी बंधन है। बच्चे प्रतिज्ञा करते हैं बाप से। यह कोई लौकिक देहधारी बाप नहीं है, यह तो निराकार है, इनमें प्रवेश किया है। कहते हैं तुम भी देही अभिमानी बनो।
अपने को आत्मा समझ मुझ परम पिता परमात्मा को याद करो। भारत में ही प्योरिटी थी तो कितनी पीस प्रॉस्पेरिटी थी, तो और कोई धर्म वाला नहीं था। तुम कहेंगे बाबा हमको ऐसा समझाते हैं, तुम भी समझो। बाप को याद करने से ही विकर्म विनाश होंगे। पावन बनाने वाला एक ही बाप है। बाप समझाते हैं तुम आत्मा हो, तुम्हारा स्वधर्म शांति है, तुम शांति धाम के रहने वाले हो, तुम कर्मयोगी हो। साइलेंस में तुम कितना समय रहेंगे? अपने को आत्मा समझ बाप को याद करो तो विकर्म विनाश होंगे। कलयुग में है, बाबा कहते कलयुग में है ही सब पतित। तुम जानते हो हम संगम पर पावन बन रहे हैं, पतित दुनिया का विनाश होना है। यह महाभारत लड़ाई है, नेचुरल कैलिमिटी होती है। जब इन द्वारा पुरानी दुनिया खलास होनी है, नई दुनिया में है ही देवताओं का राज्य। तो अभी हम परम पिता परमात्मा के फरमान पर चलते हैं, उनकी श्रीमत मिलती है। यह नॉलेज बड़ी समझने की है। बोलो ऐसे नहीं कि एक कान से सुन दूसरे से निकाल देना है। यहाँ तो पढ़ना है, सात दिन की भट्टी भी मशहूर है। सात रोज बैठकर समझो, बाप को और अपने जन्मों को जानो। हम कैसे पतित बने, फिर कैसे पावन बनना है। अगर नहीं समझेंगे तो पछताना पड़ेगा, क्योंकि सिर पर पापों का बोझा बहुत है। एक ही बाप मोस्ट बिलवेड है जो हमें पावन दुनिया का मालिक बनाते हैं। बाकी तो सभी एक दो को पतित ही बनाते हैं। सतयुग में पवित्र गृहस्थ था। बाबा कहते सतयुग में पवित्र गृहस्थ था, अब अपवित्र बने हैं। यह है ही रावण राज्य। अब स्वर्ग में चलना है तो पावन बनना है, तब ही बेहद के बाप से वर्षा मिलेगा। यह तो याद करो हम शांति धाम के वासी हैं और सुख धाम में गए, अभी तो दुखधाम में हैं, फिर जाना है शांति धाम। इसलिए देही अभिमानी बनना है। बाप कहते हैं घर में रहते एक तो पवित्र बनो, दूसरा मुझ, मुझे याद करो तो पाप नाश हो जाएंगे। याद नहीं करेंगे, पवित्र नहीं रहेंगे तो विकर्म कैसे विनाश होंगे? रावण राज्य से कैसे छूटेंगे? यहाँ सब शोक वाटिका में है। भारत आधा कल्प शोक वाटिका में और आधा कल्प अशोक वाटिका में रहता है।
आप भी पतित दुनिया में हो ना, तुम अथॉरिटी से समझाने वाले हो तो भी रिस्पेक्ट से बोलना है कि तुम भल कहते हो कि हम गॉड फादर की संतान हैं, परंतु फादर का ज्ञान कहाँ है? लौकिक बाप को तो जानते हो, परंतु पारलौकिक बाप जो इतना बेहद का सुख देते हैं, स्वर्ग का मालिक बनाते हैं, उनको तुम नहीं जानते हो। भारत को जिसने स्वर्ग बनाया था उनको तुम भूल गए हो, इसलिए ही यह हालत हुई है। सभी भ्रष्टाचारी हैं क्योंकि विष से पैदा होते हैं। यह तो कोई भी समझ जाएगा, इसमें इंसॉल्वेंट की कोई बात नहीं। यह तो समझानी दी जाती है। रक्षाबंधन का ही महत्व है। बाप कहते हैं विकारों पर जीत पाकर मुझे याद करो और शांति धाम को याद करो तो तुम वहां चले जाएंगे। बुद्धि में यह ज्ञान रहना चाहिए, हम सुखधाम में जाते हैं बाया शांति धाम। पहले देही अभिमानी जरूर बनना पड़े। मैं आत्मा हूं, एक शरीर छोड़ दूसरा लेता हूं। बाप ने यह भी समझाया है कि मनुष्य कुत्ता बिल्ली नहीं बनता है। मनुष्य तो भक्ति मार्ग में कितने धक्के खाते रहते हैं। अभी तुम बच्चे भाषण में समझाते रहो कि तुम पतित हो ना, तब तो पतित पावन बाप को याद करते हो। सब सीताएं शोक वाटिका में हैं। एक बाबा कहते दिन प्रतिदिन शोक बढ़ता ही जाता है। जिन्होंने राज्य लिया है वह ही समझ सकते हैं। बहुत दुख है, कितना माथा मारते रहते हैं। एक को शांत कराते तो दूसरा खड़ा हो जाता है। लड़ाई लगती ही रहती है। शांति के बदले और ही अशांति हो जाती है। बाप आकर इस दुख अशांति को मिटाए सुखधाम बना देते हैं। पुरानी दुनिया में है दुख, नई दुनिया में है सुख। यह राखी बंधन का त्योहार है। समझाना है यह रिवाज किसने डाला है। पतित पावन परम पिता परमात्मा, उसने आकर पवित्रता की प्रतिज्ञा कराई है। पांच हजार वर्ष पहले प्रतिज्ञा की थी। अब फिर परम पिता परमात्मा से बुद्धि योग लगाओ तो तुम पावन बन जाएंगे। पूछो राखी कब से बांधते आते हो?
कहते हैं यह तो अनादि कायदा है। अरे पावन दुनिया में थोड़े ही राखी बांधेंगे, यहाँ तो कोई पावन है नहीं। अब बाप फरमान करते हैं कि पवित्र बनो तो पवित्र दुनिया में चलेंगे। प्योरिटी है फर्स्ट। पवित्र प्रवृत्ति मार्ग था, अब नहीं है। स्वर्ग में दुख का नाम ही नहीं तो होता है। बाबा कहते स्वर्ग में दुख का नाम ही नहीं होता है, नरक में फिर सुख का नाम नहीं होता है। भ्रष्टाचारियों को अल्पकाल का सुख मिलता, श्रेष्ठाचारियों को आधा कल्प सुख मिलता है। यह तो जानते हो राखी उत्सव पास होगा, कहेंगे हूबहू कल्प पहले हुआ था। ड्रामा को पूरा ना समझने के कारण मूंझ पड़ते हैं। पहले पहले परिचय देना है बाप का, बाप ही आकर लिबरेट करते हैं। राखी बंधन कब से शुरू हुआ इसका भी बड़ा महत्व है। लिख देना चाहिए, आकर समझो, कोई को भी समझाओ, कहाँ भी भाषण में बाबा कहते कहाँ भी भाषण के लिए जगह दें। कांग्रेस वाले दुकानों पर खड़े होकर भाषण करते हैं तो ढेर आ जाते हैं। सर्विस के लिए फिर पुरुषार्थ करना चाहिए। अच्छा, मीठे मीठे सिकिलदे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम सब रूहानी बच्चों की रूहानी मात पिता बाप दादा को याद प्यार, गुड मॉर्निंग और नमस्ते। धारणा के लिए मुख्य सार में बाबा कहते अथॉरिटी के साथ साथ बहुत रिस्पेक्ट से बात करनी है, सबको पतित से पावन बनाने की युक्ति बतानी है। अथॉरिटी के साथ साथ बहुत रिस्पेक्ट से बात करनी है, सबको पतित से पावन बनाने की युक्ति बतानी है। दूसरा पॉइंट बाबा कहते एक अव्यभिचारी याद में रहना है, किसी भी देहधारी के नाम रूप को याद नहीं करना है। पावन बनने की ही प्रतिज्ञा बाप से करनी है। वरदान दिया बाबा ने, वरदान में बाबा कहते हद की इच्छाओं का त्याग कर अच्छा बनने की विधि द्वारा सर्व प्राप्ति संपन्न भव।
हद की इच्छाओं का त्याग कर अच्छा बनने की विधि द्वारा सर्व प्राप्ति संपन्न भव। डिटेल में बाबा कहते, जो हद की इच्छाएं रखते हैं उनकी इच्छाएं कभी पूरी नहीं होती। अच्छा बनने वालों की सभी इच्छाएं, बाबा कहते अच्छा बनने वालों की सभी शुभ इच्छाएं स्वतः पूरी हो जाती हैं। दाता के बच्चों को कुछ भी मांगने की आवश्यकता नहीं है। मांगने से कुछ भी मिलता नहीं है। मांगना अर्थात इच्छा। बेहद की सेवा का संकल्प बिना हद की इच्छा के होगा तो अवश्य पूरा होगा। इसलिए हद की इच्छा के बजाय अच्छा बनने की विधि अपना लो तो सर्व प्राप्तियों से संपन्न हो जाएंगे। स्लोगन में बाबा कहते, याद और निस्वार्थ सेवा, याद और निस्वार्थ सेवा द्वारा मायाजीत बनना ही विजयी बनना है। याद और निस्वार्थ सेवा द्वारा मायाजीत बनना ही विजयी बनना है। अच्छा, ये थे बाबा के महावाक्य 10 august 2022 के। ओम शांति।